अजी नमस्कार आप सभी को राजस्तान क्लासिस के यूट्व प्लेटम पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत वैलकम है तो दोस्तों अजी क्लास होती है आप सभी के लिए और पिटेटे का जो कंप्लेट कोर्स है यह आपको फिरी अवेलेबल करवा रखा है वेबसाइट पर वेबसाइट कहां पर मिलेगी गूगल पर यानि आपने मोबाइल में गूगल को ओपन करो और वहां पर जाकर लिखो राजस्तान क्ल सेज की वेबसाइट मिलेगी उस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको फुल कोर्स का ऐसा कुछ सेक्शन देखने को मिल जाएगा दोस्तों ठीक है चलो तो शुकर आज की क्लास को बड़ा शांदार यह शेसन होने वाला है आप सभी से निवेदन है आप क्लास के आख लाओ तो यह भी कर सकते हैं अगर यह नहीं हो पाएं तो आप यह कर सकते हैं थोड़ा सा इसमें मर्शक्त करने पड़ेगी डाउनलोड करने हैं बस यह है चलो आई-स अधिकारी जैने केंदर सरकार ने मोख्यमंत्री निउक दिया था वो कौन थे दूसरों और यह पहला रहे थे जनवरी से अप्रेल तक यह रहे थे मुख्यमंत्री दोस्तों याद रखना पर थम गयर राजस्तानी थे और दूसरे गयर राजस्तानी कौन थे शेवचरण माथूर थे अगला सवाल सवाल है कि अहेडा अजमेर सुखपुरा कि किसके लिए प्रसीद है इनमें से क संद्रुगुप्त का लिन्यापर लगब ot86 सिख और प्राप्त हुए दोस्तों ठीक है अगला सवाल है कि इनमें से किसमाता का मंधिर रतनागिरी पाडि पर बना हुआ है तो दोस्तों सावीट्रे मॉता का का जो मंदिर उस सावीत्री मॉत्रेरात का जो की पुष्कर में है और पुश कर आपके काम पर पढ़ता है ये अजमेर में पढ़ता है तीर्थों का जिससे हम लोग मामा भी कहते हैं ठीक है अगला सवाल है कि या फिर आप इसको पांचवा तीर्थ भी कह सकते हैं अग्ला स्वाल है कांठल का ताज मैं किसे ओ गर तो सवाल पूल को नहीं काका जी पीर की दर्गा को कह जाता या के आप सभी का सुझ जवाब है। और वही बात करें कि वह यह कौन से जिल्ले मेचती थे तो प्रताबगड मेचती थे ऐसा अगर सवाल पूचा जाए उपर लेवल से ठीक है और मीटे शाह की दर्गवा हमारे जालावाड में है तो संत अब्दुला पीर का मकवरा जो आपके बांसवाडा में है और वहीं उसा मंदिर की बात करे या उसा राजस्तान के किस अब्यारण में आते हैं दोस्तों ओपन विल इस्टार्क ये पक्षी जो है राजस्तान के किस अब्यारण में आते हैं तो केवला देव घना पक्षी विहार में या ताल सापर में या राश्टी मरू या जवार सागर केवला देव घना पक्षी वियार मे चोटा है यह राजे का जो की 28 पॉइंट आप यह समझे कि 70 संथिंग जो है वर किलोमेटर फैला हुआ है ठीक है 31 रुप्यों से संबंदी सही युग में कौन सा है दोस्तों सत्य कथन कौन सा है यह रुप्या कुछमान की टेक्साल में बना होने से कुछमान यह कहला है ठीक है इसको बोपु शाई और बोर सी रुप्या भी कहते हैं यह भी ठीक है इसे शा अलम सेकंड का 31 राज्य वर्ष लिखा होने से 31 अदा बेलकुल सही है यानि उप्योक्त सभी कथन जो है ना दोस्तों यह सभी के सभी जो है यह सही है ओके किलियर है आगला सवाल देखो इन में इसे 12 जिले की परियोजना जो है ना दोस्तों वह कौन सी है तो उप्योक्त सभी जो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा देखो जैसा की बात करें तो अट्रू शेर्गड पेजल परियोजना बारा में है नागदा अंता ठीक है नागदा अंता बलदेव पुरा बजना भी यहीं पर है अगला सवाल है कि अरावली परवती प्रदेश से संब्दी तरस मिल किया इसका राजस्तान की तुलना करें तो इस द्रश्टी कौन से हम तुलना करें तो यह राजस्तान के शैत्रभल का 9 प्रतिशत है कोई दिक्कत नहीं और 10 प्रतिशत यहां क्या जन्संक्यायस तो प्रतिशन के मैं लिखू जहां पर यहपर रिखा जन्संग क्या है जलवाइव यहांकी दोस्तों अद्र झलवायू नहीं है उप्धर झलवाईवı है कि कौन यह उप्धर झलवाईव है यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है और मिटी जो है काली खॉरी लाल कंक्री बिल्कुल सही है और यहां का वर्षा का जो इस तरह वो क्या है 15 से 90 से मिं तक का है अगला सवाल पूचा जा रहा है कि सुक महल वे उमेद महल किस जिल्ले में इस्तित है बताईए सुक महल वे उमेद महल जो ना किस जिल्ले में इस्तित है दोस्तों यह आपको बताना था और right answer आप सभी का हो जाएगा बुंदी में है, सुक मेल और उमेद मेल कहाँ पर है, यह आपके बुंदी में यानि option भी आप सभी का लॉक हो जाएगा, और यहाँ पर एक राजगर्ड मेल बना हुआ है जिसे बुंदी का मेल भी कहा जाता है ये चीज भी आप लोग याद रखेंगे ध्यान रखेंगे अच्छा सवाल था अगला सवाल है राज़स्तान में सरश्ष्त्र क्रांती का जनक जो है न ये किनेक आ जाता है 145 का सई आंसर जो है वो क्या होगा गोपाल सिंग्हरवा हो जाएगा गोपाल सिंग्हरवा आप सभी का लोग जाएगे खरवा के ठाकूर्थ है दोस्तों और खरवा शेत्र जो है ये आपके अजमेर में पढ़ता था ठीक है राजस्तान में सरश्ष्त्र क्रांती का जनक को पाल सिंग्हरवा को इन्होंने अनेकों सहयोग्यों के साथ मिलकर जो है काफी जंगों का निर तारों को बजाने पर ध्वनी उत्पन होती जिनकी तारों को खींचने पर या तारों के टेकराने पर जो ध्वनी उत्पन होती है वह वाले तत्वाद्य होते है जैसे एक तारा रावन अता तो यहां पे सबसे जो मैद्पून है ना वह रावन अता को हम कहेंगे दोस्तों पाबु जी के वोपए जैसे ना राम देव जी के वोपए यह रावन हते का परयोग करते हैं जंतर का परयोग करते हैं देव नारायन जी के वोपए जंतर का परयोग करते हैं ठीक है अच्छा सवाल था यह भी आपका और सारंगी का परयोग कौन करते हैं यह करते हैं लंगा गई की जो है ना लंगा हुए इसका पर्यूग करते हैं अगला सवाल है किसके कारेकाल में देश में आपाथ काल लागउ हुआ था तो यह कह सकते हैं हरी देव जोशी जी सरकार बनीती हर दियो जोशी सरकार उसमें आपाथ काला लागु जो कि 1975 में हुआ था दोस्तों सभी को याद हो न चीए वैसे आपको इन में से पूचा है अश्रो गैलोत के समय हुआ नहीं था वसुंद राजे के समय भी नहीं हुआ था यही बात है आपको एक चुनना था यूं तो सबसे पहले जो है न वो तो हुआ था अपने उनके काल मे ठीक है केलिया रहे सब अगला सवाल निम लिकित मैं से कौन सा यूगम सूमयलित नहीं है तो 11 संदा जो जैपूर राजी जारी करता है यही तो गलत है 11 संदा दोस्तों है न वो शा पुराने और एकती संदा जो है यह जल्दी से बताओ अभी अभी की ही बात है को चामने र दारी करता है शाह अलम भरतपु राजे डबु शाही मारवार राजी यह ठीक है यह ठीक है लेकिन जैपु राजे नहीं 11 संदा यह शाह पुरा है दोस्तों याद रखना बड़ा अच्छा सवाल सवाल था यह आपका और एगला सवाल है कल्ला जी से संबंदित निम्न मैंसे यह गलत क्या है इनके पेता जी का नाम अच्छला जी था बिल्कुल सही बात है गुरू इनके भैरोनात है सही बात है चतुर्भुज का इनको स्वरूप कहा जाता है चतुर्भुज यानि की चार हातों वाले देवता के नाम से भी इनको जाना जाता है ठीक है जनम इनका मे रियासत में कुमारवाड रियासत में तो अच्छा सवाल है और अगला सवाल दिखिए नियुन मैंसे असूमेलीद क्या है कि खानों के युद 1527 में हुआ था बिल्कुल सही बात है यह भी भर्दपूर में है तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका इन मैंसे कोई नहीं ठीक है अच्छा सवाल है खानों में राना संगा और बाबर के मद्द हुआ था जो बाबर इसमें जीते थे बाड़ी के युद में इब्राहिम लोदी को हराय था संगा ने बयान पुषकर मरगवन जे जैपुर में ये भी सही है दोस्तों संजे उद्यान मरगवन ये उदेपुर में है क्या ही सही है नहीं ये गलत है और पुषकर मरगवन ये अजमेर में सही है लेकिन आप्शन सी में कहीं हमें गड़बर लग रहा है क्योंकि ये अपना जो संजे उद लोकषद्भी इस्तान चामणडा मता का मंदिर अजमीर में है क्या呢 सीता मता का प्रताबगर दें रखाए तो यह ठीक बात है और चिंस माता का मजो मंदिर है ना यक आपके जेपुर में नहीं गैत्री माता अजमिर सही है तो दोस्तों जैपुर में एक मंदिर तो जरूर है सर जैपुर में जो मंदिर है उसका नाम है चींक माता ठीक है और जो बांसवाडा में एक मंदिर है जिसका नाम है चींक माता ठीक है तो यहां पर आपको किलियर ही रखना याद कि जेपुर के अंदर जो मंदिर है उसका नाम है चीक माता चींच माता नहीं है अगर चींच माता पूचा जाए तो आप बांस वाड़ा करेंगे दोस्तों क्या करेंगे बांस वाड़ा तो याद रखना बड़ा अच्छा सवाल है अगला सवाल है तिलम संग लिमिटेड किस फसल के लिए कारेट रहता है ये मतलब एक लिमिटेड संग है और ये कौन सी फसल के लिए तो सीधी बात है नाम तिलम है तो तिलन फसलों की पैदावार ही तो यानि आपसन भी आपका राइट आंसर होगा बड़ा अच्छा सवाल अगला सवाल है कि राजे में दुपईया वां चालक वे पीछे बैठने वाली सवारी के लिए हेलमेट पहनना अनिवारी किया ये दोस्तों कब किया था वैसे ये सवाल शाहिद ही पूचा जाए हमारे एक्जाम में तो 28 अक्टूबर 2015 को ये इसको जो है किया था कंपल्सरी कर दिया था एकला सवाल है सोनवा पेजल परियोजना से किस जिल्ले को जल क्या पूरते होती है तो सब्सक्राइब यहां पर लिख लेजयेगा यह इतना-इतना को यहीं समझ लीजेगा ठीक है यह और यहां पर आप लोग लिख लेजिएगा एक सिंचाई परियोजना का ए परियोजना जो है न दोस्तों यह हमारे 12 जिल्ले में ही है यानि आपका लौक हो चाहेगा और जो अन्ता है जैसे यह और है एक मांग रोल यह दो तैसिले हैं इन दोनों तैसिलों को यहां से पेजल की आपकूरती होती है नेक्ट सवाल है दोस्तों की असुमेलित है देखे द तो भी आपसे निवेदन है कि आप क्लास को शेर जरूर करा करें आपके लिए ही है जो यह मैनत की जा रही है और जब मैनत की जाए दोस्तों और क्रिडिट ना मिले तो फिर कहीं न कहीं जो है मोटिवेशन जो है वह हमारा ख़तम ही हो जाता है तो आपसे निवेदन है आपको जो है complete PDF दोस्तों दे रखी है चाहे भारत सामारे इंग्यान हो चाहे हिंदी हो चाहे राजस्तान जी के हो तो जरूर से जरूर देखेगा ओके चले असोमिलित क्या है परवत छोटी और उंच्छाई देखे दोस्तों यहाँ पर हम लोग यह बात करें तो परवत छोटी एक परवत होती है और एक पहाड़ियां होती है परवत छोटियां ठीक है मैं यहाँ पर यार लिख देता हूँ और दूसरा होता है कि पहाड़ियां ठीक है और एक होता है पठार ठीक है तो इन तीनों में थोड़ी बिनता है आप सबी को जानकारी होने चाहिए कि क्या-क्या भिनता होती है परवत छोट यह दोस्तों वह होती है जो 3000 मेटर की उंचाई से अधीक हो उंचाई की हो या इससे अधीक हो फ्रीक है पहाड़ी ही है जो 1000 मिटर से कम हो ठीक है कम हो यानि मैं या पर कम हो ही लए लिखता हूँ 1000 मिटर से किलियर हैं अच्छा लेकान यह याद रह turbulence आ जो पहाड़ी और पर्वत छोटी होती है ये नुकईली होती है उपर से कैसी होती है नुकईली होती है तीखी कह सकते आप लोग ठीक है लेकिन जो पठार होते हैं ना पठार हमेशा भले यहां एक हजार मिटर से कम ही होते हैं वैसे एक हजार मिटर से बट इसमें क्या होता है इसमें उपर की जो भूमी होती है वो समतल होती है दोस्तों कैसी होती है समतल होती है यह उपर की भूमी नहीं कह सकते पठार का, ऊपर का जो हिस्सा होता वो संतल होता है, ये आप भिनता यहां पर जान लीजेगा, ठीक है, ओके, तो अब यहां पर जो है, सेर चोटी जो है ये सारी क्या है दोस्तों, परवग चोटी है, कोई दिकत नहीं है, कि भी, क्या बड़ी है नहीं है लेकिन परवत छोटी है 100% सेर ऑना गुरु से गुरु से तो तो चोटी यह दूसरी चोटी है राजस्तान की दिलवाड़ा गुरू से दिल जरा दिल वाड़ा जो है न यह आपकी तीसरी छोटी है जो 1622 मेंटर पर है अचल गड़ जो की पांच वी सबसे मतलब निचले करम है पांच वी छोटी है ठीक है तो यह 1280 नहीं है यह 1380 है तो दोस्तों यहाँ पर हम यह कह सकते हैं कि असुमिलित यही था बाव की आभी परवत 1295 मेंटर आप कह सकते हैं ठीक है अगला सवाल आपकी स्क्रेन पर है अगला सवाल है निमलिकित मैंसे सई यूगमन नहीं है संस्तापक और पीठ संत रामचरण जी राशापपुरा के संस्तापक है जो की रामचरण जी संपरदाय से संबंद रखते हैं सरोपरतम इनों नहीं ही यहाँ पर इसकी स्थापना करी थी संत दर्याओ जी रेंड के हैं बिल्कुल सही है दोस्तों यह चारों जो है न संत और चारों जो है न यहाँ पर पीठ है यह किसकी है रामस नहीं संपरदाय से संबंद देते हैं यह चीज याद रखेगा यहां से संत दरियाओ जी रेंड से है बिल्कुल ठीक है संत अरी रामदास जी सिंगतल से है संत पीपा जी खेडापा से नहीं है खेडापा से दोस्तों कौन है खेडापा से कौन है आप कहेंगे सर रामदास जी है खेडापा से संत राम चरण जी तो मुख्य रूप से ही है मुख्य ठीक है संत दरियाव जी तो रेन यहां पर न से व को रिलेट कर लो थोड़ा सा समझो ऐसे ठीक है रेन दरियाव जी संत हरी राम दाज जी सिंहतल सिंहतल नाम बढ़ा है दोस्तों याद रखना ठीक है और संत हरी राम दा दाज जी है रामदाज जी तो रामदाज जी शौट नेम है तो गईने के खेड़ा पाप लोग याद रखी लेंगे के लिए रहे दोस्तों नेवन मैंसे असो में लित्या है डोला मारूरी चौपाई कुशलाब कोई दिकत नहीं ललीत गिर्ा सामदेव ने लिखा ठीक है तो एक और है दोस्तों हरी के ली नाटक मैं हरी menta कि ने लिखा था पता है न सभी होव्यक्री सद्षाब लिकाता अच्धें सुराच प्रगश जीने ऊःऊ enhance लिकिया रूक और्शूरingo मल मिष्टन नहीं लेखा था वो भीहारी नहीं लेखा था जनका नाम था बिहारी मल दोस्तों भीहारी मल ही नाम था जैनका बिहारीसर सय लेखा अनगत का स्वागत आचारिम आप रजी ने लिखा था ओके दोस्तों ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है कि अगला सवाल है कि उत्तर पची मी मरुसल भाग से संबंदित असुमेलित क्या है जो कि राजस्तान की तुलना हो रही यहां पर वर्षा यहां पर 20-50 से मी होती है बिलकुल लेकिन रेतिली बलूई मिट्टी है कैसी है रेतिली बलूई मिट्टी है दोस्तों ठीक है अच्छा सवाल है और हमने आप्शन D को चुना है अगला सवाल है कि बादे सर में इस्तापित की गई ताफ विद्यूत परियोजना किस पर आधारित है बादे सर में इस्तापित की गई त पाफ विद्यूत परियुजना दोसनों वैसे भादेसर ही कहां पर है कि आपको यह पता हो उना चीए अधान करतितम तो रहेएं जो यह बाड मेर में है और यह जो आना लिग नाइट पर आदारित है यह आपने option C को चुनाए तो बिल्कुल आप सभी का सभी आंसर हो जाएगा और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है यह लीजिए कि अगला सवाल अगला सवाल है इनमेंस असो मेलित क्या है अदिवास्यों का आरा सोना बांस नहीं है नहीं है गौर वरक्ष मढई खेजडी ही है दोस्तों याद रखना अच्छा सवाल था और अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है और यह क्या कहरा रहा है कि नेमन मैंसे गलत योग में कौन सा है एक लिंग जी का मेला उदेपूर, खाटु श्याम जी का मेला सीकर, सेपू मेला, धौलपूर, चंदर परभू मेला अजमेर गलत है चंदर परभू मेला जो है ना दोस्तों यह आपके अलवर में भरता है और अलवर के कहां पर भरता है अलवर के तिजारा में यह आयोजित होता है अच्छा सवाल है दोस्तों याद रखना एक लिंग जी मेला उदेपूर, खाटु श्याम जी का मेला सीकर, सेपू मेला धौलपूर नेक्स सवाल आपके स्क्रेन पर है शब एकद्र मुस्लिम समदाय का त्यमार है किस मा में मनाया जाता है शब एकद्र मुस्लिम समदाय का त्यमार है कुन से मा में मनाया जाता है तो यह रमजान महिने में मनाया जाता है दोस्तों याद रखना अच्छा सवाल है और 27 भी तारीकों मनाया जाता है यूँ देखें तो आप लोगों को याद भी रखना पड़ेगा और नेक्ट सवाल आपकी स्क्रेन पर है अगला सवाल है कि रंथंबूर दुर का उपनाम नहीं है रंथंबूर दुर का उपनाम नहीं है जैसे दुर्गा दीराजिन को का जाता है चितोड के ले का छोटा गया है बर्थपुर के दुर को जो लोहागड के नाम से हम लोग जैसे पढ़ते हैं क्लियर है दोस्तों ओके अगला सवाल है कौन सा मेहल है जहां मंदीर मज्जिद और गिरिजा घर के समनवे का अनूठा उदारन है तो दोस्तों यहां पे सूपार इमेल हो जाएगा यानि को लोग करेंगे हिंदू मुस्लिम और इसाई संस्कृति का जो है हमें अनूठा समनवे देखने को मिलता है रमक जमक 32 जो है किस शासा की कावे रचना है दोस्तों बताइए तो रमक जमक 32 जो है यह सवाई परताब सिंग के यानि ऑप्शन डी को लोग करेंगे 32 किस शासा क कावे रचना सवाई परताब सिंग की है अब अगला सवाल देखते हैं निर्म मैंसे सही नहीं है बताइए तो देखे दोस्तों निर्म लिकित मैंसे सही कौन से नहीं है सांकली जो है न सिर में पहना जाता है सांकली ठीक है सुरलिया कानों में पहना जाता है रखन जो है दा सा आज सो में लिए दोस्तों इस परकार के सवालों पर हमें फोकस करना चाहिए कई बार एक्जाम में इस परकार के सवाल उटांग पटंग वाले पूछे जाते हैं है ना दोस्तों चलें क्रश्न विलास जो महल है यह उदेपुर देरका है खुश महल उदेपुर है जगनिवास महल और जगमंदिर उदेपुर है उदेविलास महल उदेपुर है दोस्तों यहां पर आप क्या सही करेंगे बताओ सर हम तो क्रश्न विलास उदेपुर है सही बात है सर खुश महल उद दूंगरपूर में सर उदे विलाश दूंगरपूर में याद रेखना ओप्सन बी को लॉक करा है आपने अगला सवाले निम्न मैंसे कि इसका शैत्रपल गलत है यानि की संभाग दे रखा है और शैत्रपल दे रखा है उदेपूर संभाग का 36,942 वर किलोमेटर में इसका सरत्रपल है ठीक है और जैपूर 36,615 वर किलोमेटर में यह सही है ठीक है और इसका एरिया एरिया के बारें बात हो रहे है और बीका नेर जो दोस्तों गलत है भीका नेर का यह बीका नेर जो है न चॉसर्ट 708 जिसकी पोजिशन रहती है सेक़न पोजिशन और फर्स्ट पोजिशन किसकी रहती है वह रहती है जोदपुर की दोस्तों संबाग के माव्यम जो कि एक लाग साथ आजार से और अजमेर 4848 यह सही बात है ठीक है दोस्तों अगला सवाल है और पृतिवराज तरते ने तुमुल यूद किसके विरूद किया था तो चंदेलों के विरूद किया था जो चंदेल के राजा थे परमार्दी ठीक है परमार्दी कहलो या फिर पर माल देव कहलो इस परकार के नाम जो है हम पढ़ते हैं तो महुबा के यह चंदेल थे दोस्तों कहां के थे महुबा के चंदेल आप सभी का लौक हो जाएगा और यहां पर हम लोग बात करें दोस्तों तो हमारी क्लास आज यहीं पर फिनिश करते हैं कल जो प्रशन पूचा था आपसे कि बेड़त चंदी का उद्गम इस्तल कहां से दोस्तों तो इसका बेड़त चंदी का उद्गम इस्तल वैसे गोगुंदा की पाडियों से और आंसर लाइव में तो एक भी नहीं आया था लाइ जो कमेंट करने में आपको शरम की बात महसूस हो रही है तो मेरे ख्याल से पढ़ने में भी होनी चीए ना खैर कोई बात ने लेकिन जो भी पढ़ते हैं अगर किसी को जिग्याशा है कि मुझे पढ़ना है मेरा नाम भी किसी ने किसी दिन लिस्ट में रहना चीए अगर आपकी जिग्याशा होगी ना तभी ऐसा काम बन पाएगा आने था नहीं मेरे कहने से आप कमेंट करेंगे नहीं मेरे जिद से आप कुछ करेंगे नहीं अगर आपके मन में थोड़ा सा भी है तो आप जरूर कमेंट करेंगे और जब आ आप किसी चीज को एक्स्ट्रा देते हैं 2-4 मिनिट तो वो निच्छी आपको याद रहती है ना बिल्कुल चले तो ये दो जनों ने कमेंट करा था हुकमी चंद और मोहित कोटनिष्ट बहुत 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 शुब कामना है आपको ऐसे एक्टिव रहा करें और आज का जो सवाल है आज का सवाल है साबर मती नदी का उद्गम इसतल कौन सी पाड़ियां है आपका मन करें तो लाइव में आंसर जरूर देना और आपका मन करें तो बाहर भी जरूर देना जब लाइव की लिस्ट में एक भी नाया नाम नहीं मिलता है तो बाहर से कमेंट उठाए जाते हैं बाहर कमेंट वाले सेक्शन से ठीक है यह आप सभी को जानकरी है वैसे पहल नेटवर्क की प्रॉब्लम है मैं इस क्लास को दो गंटे पहले रिकॉर्ड करके अपलोड करता हूं दो गंटे में 20 मिनिट की क्लास अपलोड होती है तो आप समझ सकते हैं कि कितना समय जो है लगता है और को नेटवर्क यहां का कितना वीक है लाइव आने में भी काफ़ी समस्या होती है लाइव आ नहीं पाता हूं मैं इसलिए आपको प्रीमियर लाइव दे रहा हूं प्रीमियर लाइव के लिए भी मुझे दो घंटे पहले रिकॉर्ड करके अप्लोड करने होती है दो-दो धाई